Hey guys, welcome to my channel. Friends, आज हम बनाने वाले हैं super tasty gulab jamun, जो कि हम बनाएंगे Bread से। ये Gulab jamun खा के कोई नहीं कहेगा कि ये Bread से बनाए। तो चलिए super tasty gulab jamun शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे Bread ले लिया है, छः Bread लिया है। उसके बाद एक कप चीनी लिया है, एक कप मलाई वाला दूध लिया है, आधा टुकड़ा नींबू लिया है और थोड़ा सा अमूल पाउडर लिया है। अगर आपके पास ना हो तो इसे आप स्किप भी कर सकते हो। उसके बाद एक कप चीनी, इसलिए हम एक कप पानी लेंगे। उसके बाद थोड़ी सी इलायची, इसे हम कूट के या तो इसे थोड़ा सा इसे क्रश करके ऐड कर देंगे। बस अब हम क्या करेंगे, Bread लेंगे। Bread के ये जो कर्नर्स है ना, चारों ओर से हम इसको अच्छे से कट कर लेंगे। देखिए ऐसे चारों ओर से हम इसको अभी कट कर लेंगे। आप अगर ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हो तो आप Bread की क्वांटिटी ज़्यादा भी कर सकते हो। अगर कम बनाना है तो छः Bread में भी हो जाएगा आराम से। सारे Bread कट होने के बाद ये जो साइड्स बचा हुआ है इसे हम फेंकेंगे नहीं, इसको हम ब्रेड क्रम्स करके आराम से कभी भी यूज़ कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा तवा में सेक के आप रख सकते हो स्टोर करके। और देखिए ये जो Bread हमने काट के रखे थे इसको हम क्या करेंगे, ऐसे छोटे-छोटे टुकड़े करके इसको हम बाउल में ऐड करेंगे। ऐसे ही हाथों से ही आराम से ये छोटे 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 टुकड़े हो जाता है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें ये जो मलाई वाला दूध लिया था हम अभी थोड़ा-थोड़ा इसमें Bread में ऐड करके इसका एक डो बनाएंगे। एक साथ नहीं डालना है, बस थोड़ा-थोड़ा डाल के इसको अच्छे से हाथों से मसल मसल के हम इसका एक सॉफ्ट डो बना के तैयार करेंगे। Bread में दूध ऐड करते ही ये आराम से सॉफ्ट हो जाती है, बहुत ही आसानी से ये डो बन के तैयार हो जाता है। Bread में अगर हम एक साथ दूध डालेंगे तो वो डो अच्छा नहीं बनेगा, इसलिए हम ऐसे ही थोड़ा-थोड़ा दूध ऐड करके एक अच्छा सा डो बना के तैयार करेंगे। और थोड़ा दूध चाहिए था, दो तीन स्पून, दो तीन स्पून ऐसे डाल के हम इसका अच्छा सा डो बना के तैयार करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो Milk powder रखे थे वो हम इसमें ऐड कर देंगे। ये कम से कम तीन चम्मच होगी, ये हमने यहाँ पे ये ऐड कर दिया है। अब Milk powder को भी Bread में अच्छे से मिला लेंगे। अगर अमूल पाउडर, Milk powder ना हो घर पे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। बिना Milk powder के भी Gulab jamun का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो बस फिर से हमें थोड़ा सा दूध चाहिए, फिर से ऐड कर दिया दूध। अब हम इसको अच्छे से डो बना देंगे। और देखिए ये जब इस फॉर्म में आ जाएगा ना तो हम क्या करेंगे, एक प्लेट में रख देंगे इसको। इसके बाद हम इसको अच्छे से मसल मसल के इसका एक सॉफ्ट डो बना के तैयार करेंगे।
इस स्टेज पे आप थोड़ा सा घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये ऐसे हाथों में ज़्यादा चिपकेगा, इसलिए अगर हम चिकनाहट के लिए थोड़ा सा घी का इस्तेमाल कर लेंगे तो ये आसानी से डो बन जाएगा, हाथों को ज़्यादा चिपकेगा नहीं। लेकिन मैंने मलाई वाला दूध लिया है, इसलिए इसमें घी की ज़रूरत नहीं है। आपको अगर चाहिए तो थोड़ा इस्तेमाल कर सकते हैं। और डो हमारा बनके तैयार हो गया है। अब हम इसको दो पोर्शन में डिवाइड कर देंगे और देखिए इसे दो पोर्शन में डिवाइड करने के बाद हम इसको ऐसे छोटे-छोटे टुकड़े में ऐसे छोटी-छोटी लोई बना के तैयार करेंगे। इसको गोल बनाते वक्त हाथों में थोड़ा सा घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि ये हाथों में बिल्कुल भी ना चिपके। और देखिए मैंने एक कप दूध लिया था, इतना सा दूध अभी बच गया है। अब हम इन टुकड़ों को ऐसे हाथों में लेंगे, इसको एक एक करके अच्छे से बॉल्स बना के तैयार करेंगे। देखिए ऐसे ही बीचों बीच रख के इसको ऐसे थोड़ा सा ऐसे मसल मसल के ऐसे अच्छे से गोल बनाएंगे बिना क्रैक के। अगर क्रैक हुआ तो जब हम इसको फ्राई करेंगे तो ये फट जाएगा, अच्छा नहीं बनेगा, इसलिए ये ध्यान रखें कि बिल्कुल भी क्रैक ना हो। देखिए अच्छे से ये बॉल्स बन गया है। ऐसे ही हमने सारा यहाँ पे बॉल्स बना के तैयार कर लिया है। देखिए बिल्कुल भी क्रैक नहीं है, बहुत ही अच्छा दिख रहा है ना ये गोल्स। उसके बाद सबसे पहले हम चाशनी बनाएंगे। चाशनी बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में एक कप चीनी ऐड करेंगे और साथ ही साथ एक कप पानी ऐड करेंगे। आप चाहो तो थोड़ा सा और पानी ऐड कर सकते हो, यानी कि डेढ़ कप पानी हम ऐड कर सकते हैं। अब चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें इलायची जो रखे थे वो हम इसमें ऐड कर देंगे। इसको थोड़ा सा कूट के इसे हम इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा Food colour, जो कि ऑप्शनल है। आप चाहो तो इसके जगह थोड़ा सा केसर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास केसर नहीं था इसलिए मैंने थोड़ा सा Food colour ऐड कर दिया है। अब देखिए ये जैसे केसर डालते ही कि जैसे रंग आएगा वैसा ही इसका कलर आ चुका है। अब बस हमें इसको तेज़ आंच पे ऐसे ही कुछ देर छोड़ देना है। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा नींबू का रस निचोड़ देंगे और बस अब हम इसको दो तीन मिनट ऐसे ही रखेंगे। उसके बाद हमारा जो चाशनी बनके तैयार हो जाएगा। देखिए कैसे बबल्स आ रहा है। और बस अब हम इसको चेक कर लेते हैं कि ये कैसा बना है, यानी कि चाशनी बना या नहीं। ऐसे थोड़ा सा हाँ, उंगलियों में से लेंगे, देखेंगे, चेक कर लेंगे। देखिए ऐसे चिकनाहट सी लगेगी, ऑयली ऑयली जैसी लगेगी, तो यानी कि ये चाशनी हो चुका है। बस अब हम गैस को बंद करेंगे। उसके बाद और एक कढ़ाई लेंगे, उसमें ऑयल गरम करेंगे। ये जो बॉल्स बना के रखे थे उसको हम फ्राई करेंगे। ऐसे स्पून के सहारे एक एक करके बॉल्स ऑयल में ऐड करेंगे। और ये ध्यान रखिए दोस्तों, गैस का फ्लेम आप मीडियम या स्लो में ही रखें। तेल को अच्छे से गर्म कर दीजिए, उसके बाद गैस का फ्लेम हम मीडियम या स्लो कर देंगे। क्योंकि ये Gulab jamun Bread से बन रहा है तो Bread जल्दी फ्राई हो जाता है, इसलिए गैस का फ्लेम हम स्लो में ही रखेंगे या तो मीडियम में ही रखेंगे। उसके बाद हम इसको अच्छे से ऐसे ही फ्राई करेंगे। इसको ऐसे पलट पलट के फ्राई करेंगे, स्पून के सहारे पलट पलट के फ्राई करेंगे। कोई और बड़ा बेलन कुछ लेंगे तो इसमें क्रैक होने का डर हो सकता है, इसलिए हम रिस्क नहीं लेंगे। हम ऐसे ही स्पून के सहारे बड़े आसानी से इसको हम इसे पलट पलट के अच्छे से फ्राई कर लेंगे। देख, इसका कलर धीरे धीरे चेंज हो रहा है। देखिए अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब बस हम इस स्टेज में ही क्या करेंगे, डायरेक्ट यहाँ से निकाल के हम चाशनी में ऐड कर देंगे। देखिए ये मैंने सारा Gulab jamun ऐसे चाशनी में ऐड कर दिया है। ऑयल से निकाल के ऐसे ही चाशनी में अच्छे से डुबेंगे। उसके बाद हम इसको दो मिनट के लिए तेज़ आंच में इसको अच्छे से उबलने देंगे। ये इंस्टेंट Gulab jamun है, इसलिए हम इसको दो मिनट के लिए ऐसे ही उबलने देंगे। या तो आप चाशनी में कुछ घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दे, ये आराम से ऑटोमेटिक अंदर तक इसका चाशनी ऑब्जर्व कर लेगा। अब बस दो मिनट के बाद हमारा ये जो इंस्टेंट Gulab jamun है ये बनके तैयार है। देखिए कोई बताएगा कि ये Bread से बना है, तो ऐसे ही Gulab jamun एंजॉय कीजिए। और मैं इसे भी तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए अंदर से भी बहुत ही अच्छी तरीके से बना है, बहुत ही सॉफ्ट है। और बस ऐसे ही घर वालों के साथ ये इंस्टेंट Gulab jamun एंजॉय कीजिए। और आज का रेसिपी आप सबको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। अच्छा लगा तो लाइक का बटन ज़रूर दबाएं और मेरे channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फ्रेंड्स, मैं ऐसे ही आप सबके लिए नए नए वीडियो लेके आऊँगी। Thank you so much, bye bye, take care.